मैं फ्रस्ट्रेट हो चुका था पढ़ाई से। Aryan तुम नालायक हो गए हो, तुमने पढ़ना छोड़ दिया है, एनआईटी ले लूँगा पर मेरे को जेईई एडवांस नहीं देना। कि उन्होंने मुझे पूरी क्लास के सामने ये चीज़ बोल कैसे दी। मैं एग्ज़ाम के चार महीने पहले लिटरली पहली बार अपने नोट्स उठाता हूँ और मन नहीं कर रहा पढ़ने वाला फैक्टर मेरे लिए हमेशा ही ख़त्म हो गया कि हाँ यार, जो मैं कर रहा हूँ इसमें मज़ा तो आ रहा है। Hello everyone, my name is Aryan Bhalla and I am a third year student studying electrical engineering at IIT Roorkee. तो मैं हूँ पंजाब के एक छोटे से शहर संगरूर से। मुझे बचपन से ही मैथ्स में काफ़ी इंटरेस्ट था, तो it was clear in my mind कि आगे चल के iit jee की प्रिपरेशन ही करनी है और मेरी बड़ी बहन ने भी यही किया था और घर में और लोगों ने भी किया था, तो बचपन से ही ऐसा था कि ये भी आगे चल के यही करेगा। तो टेंथ में मुझे पता था कि मेरे लिए बोर्ड्स के मार्क्स ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे लॉन्ग रन में, तो मैंने टेंथ में पढ़ाई के अलावा काफ़ी अलग चीज़ों पर ध्यान दिया, जैसे कि मैंने क्रिकेट खेला और मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल तक भी गया टेंथ में। और इसके अलावा मैंने एक यूट्यूब चैनल शुरू किया क्रिकेट इज़ माय रिलीजन नाम से, और उसके ऊपर छः सात हज़ार सब्सक्राइबर्स भी हो गए और थोड़ी बहुत अर्निंग भी होने लग गई थी। और इसके साथ साथ मैंने एक इवेंट पे स्टैंड अप कॉमेडी भी की स्कूल में। तो मतलब पढ़ाई के अलावा काफ़ी एक्स्ट्रा करिकुलर चीज़ों पे ध्यान दिया। और in tenth I scored 87% in boards, which is not bad, but मैं नाइन्थ तक जितना स्कोर कर रहा था उसके हिसाब से काफ़ी कम थे। तो इलेवेंथ में मैं चंडीगढ़ चला गया एक अच्छे कोचिंग सेंटर के लिए, क्योंकि संगरूर में कोई बहुत अच्छा कोचिंग नहीं थी और मेरा नानी का घर भी चंडीगढ़ में ही था, इसके कारण मैं कोई हॉस्टल में नहीं रुका, उनके घर में ही रुक गया। स्टार्टिंग के एक दो मंथ्स मेरा ज़्यादा पढ़ाई में मन नहीं लगा और मैं बहुत ज़्यादा सीरियस भी नहीं था पढ़ाई को लेके, क्योंकि एक तो मैं नानी के घर में रह रहा था तो वो पढ़ाई वाला माहौल भी नहीं होता घर में, और, और मेरे मार्क्स भी कोचिंग में कुछ बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं आ रहे थे। तो इस कारण मैंने अपने पेरेंट्स को बोला कि मुझे एक हॉस्टल में शिफ्ट कर दें, क्योंकि मेरे सारे फ्रेंड्स भी हॉस्टल में ही रहते थे और मुझे था कि अगर मैं हॉस्टल में रहूँगा तो मैं ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई कर पाऊँगा, और वो भी इस बात को अच्छे से समझ गए और उन्होंने मुझे एक हॉस्टल में शिफ्ट कर दिया। पर फिर भी हॉस्टल जाने के बाद मैं थोड़ा सा होमसिक भी हो गया और मुझे घर की याद आने लगी, क्योंकि हॉस्टल में ज़्यादातर काम खुद करने पड़ते थे और पहली बार वो कंफर्ट छूटा था घर के बाहर। तो थोड़ी बहुत स्टार्टिंग में दिक्कत आई और मेरे को रूम्स भी काफ़ी चेंज करने पड़े हॉस्टल में, क्योंकि एक बार मेरा रूममेट अच्छा नहीं था, एक बार वार्डन ने बोला मुझे शिफ्ट करने को, और भी काफ़ी सारी डिस्ट्रैक्शंस थी। जैसे उस टाइम पे क्रिकेट 2019 वर्ल्ड कप भी चल रहा था और जैसा कि मैंने बताया मुझे क्रिकेट का काफ़ी शौक़ है, तो मैं वो भी देखा करता था, उसमें बहुत टाइम जा रहा था और अपने जो यूट्यूब चैनल था उसके ऊपर भी वीडियोस बना रहा था। तो इन शॉर्ट मतलब काफ़ी ज़्यादा टाइम मैं इन सब चीज़ों को दे रहा था। पर उस टाइम तक मुझे लगता था कि ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है मेरे लिए, कि इंसान को ऑलराउंडर होना चाहिए और पढ़ाई के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें करनी चाहिए। ये मेरी सोच थी उस टाइम पे। इसके कारण मेरे को कभी गिल्ट भी नहीं आता था कि मैं इन सब चीज़ों पे टाइम ख़राब कर रहा हूँ। Fifth September 2019, the day that changed everything for me, Teachers Day.
उस दिन हमारी कोचिंग में एक इवेंट था टीचर्स डे के कारण, जिसमें सारे टीचर्स आके बच्चों को स्पीच वगैरह दे रहे थे और मोटिवेट कर रहे थे। और उस दिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं कितना पीछे हूँ क्लास में, क्योंकि जब मेरे सामने मेरे दोस्त और मेरे बैचमेट्स जो मेरे साथ ही पढ़ा करते थे उनको अवार्ड्स मिले उनके अच्छे मार्क्स के लिए पूरी इलेवेंथ या पूरी ट्वेल्थ के लिए, तो तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि अभी तक मैंने तो कुछ किया ही नहीं है। मैं तो बस बाकी सब चीज़ों में टाइम दे रहा हूँ और अपने आप को मान रहा हूँ कि मैं काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर रहा हूँ, पर ऐसा नहीं था बिल्कुल भी। और इसके अलावा भी वो टीचर, एक टीचर ने बहुत ही ऐसी बातें बोल दी जो बिल्कुल ही मेरे दिल में लग गई। जैसा कि एक टीचर ने बोला कि जो बच्चे ऑलराउंडर बनना चाहते हैं ना, वो लाइफ में हमेशा ऑलराउंडर ही रह जाते हैं, वो कभी भी किसी एक चीज़ में बहुत अच्छा नहीं कर पाते। Jack of all trades master of none, ये तो सुना ही होगा। तो ये बात बिल्कुल ही ऐसा लगा कि उन्होंने मेरे लिए बोली, क्योंकि मैं इसके बिल्कुल ऑपोजिट सोचा करता था। तो उस दिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि हाँ यार, मेरी, मैं जो सोचता था वो गलत है और ये सही बोल रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी बोला कि अगर आपको लगता है ना कि आपको इस फील्ड में इंटरेस्ट नहीं है, तो अपना इंटरेस्ट इसमें ढूंढो, अपना इंटरेस्ट बनाओ, और जो चीज़ें आपको एक्चुअल में अभी लग रहा है पसंद है, उसका आपके पास बहुत टाइम आएगा आगे चलकर। आप कॉलेज में जाकर वो चीज़ें अच्छे से कर सकते हो जहाँ पे एक्चुअली आपको फ़ायदा भी होगा। अभी बस दो साल पढ़ाई कर लो, उसके बाद इन सब चीज़ों को टाइम दे देना। और मैंने यही सोचा कि अब से मैं बस सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करूँगा और ये सब चीज़ें ख़त्म नहीं कर दूंगा, पर होल्ड पे रख दूंगा दो साल के लिए और बाद में जाके शुरू करूँगा। तो उस दिन हॉस्टल आकर काफ़ी लेट हो चुका था, रात को मैं थक भी चुका था। कोई भी और बच्चा होगा तो वो यही सोचेगा कि मैं कल सुबह से पढ़ाई शुरू करता हूँ, पर मैंने सोचा कि हो सकता है कल सुबह तक मैं ये सब कुछ भूल जाऊँ, क्योंकि जब आप सो के उठते हो तो सब कुछ चेंज हो जाता है। तो हो सकता है मैं सुबह तक सब भूल जाऊँ और फिर से पहले जैसा हो जाऊँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं कल से नहीं अभी से पढ़ना स्टार्ट करूँगा। और अगर मैं इस टाइम पे पढ़ लिया जब ऑलरेडी लेट हो चुका है, जब ऑलरेडी मैं बहुत थका हुआ हूँ, जब ऑलरेडी सब कुछ मेरे अगेंस्ट है, तो आगे चल के जब मेरा मन नहीं करेगा पढ़ने का, मैं उस टाइम पे यही सोच के पढ़ लूँगा कि अगर मैं वो टाइम पे पढ़ सकता हूँ फिर कभी भी पढ़ सकता हूँ। तो आगे चल के मन नहीं कर रहा पढ़ने वाला फैक्टर मेरे लिए हमेशा ही ख़त्म हो गया। और फिर मैंने सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की पूरे अच्छे से। जो भी चीज़ें डिस्ट्रैक्शंस थी मेरी लाइफ में वो अपने आप ही ख़त्म हो गई। और ऐसा नहीं है कि मैं, मेरे पास एंड्रॉयड फ़ोन नहीं था या कुछ एक्सेस नहीं था इन सब चीज़ों का। एंड्रॉयड फ़ोन मेरे पास पूरे दो साल था, क्योंकि मैं चंडीगढ़ जैसे शहर में रह रहा था, तो कैब वगैरह के लिए या खाना ऑर्डर करने के लिए ज़रूरत पड़ती है, तो वो एक तरह से मेरे लिए नेसेसिटी थी। पर जिस चीज़ों पे मैं टाइम वेस्ट कर रहा था वो अपने आप ही बंद हो गई आगे चल के, क्योंकि मेरा मन ही नहीं करता था वो सब करने का। एक डिस्ट्रैक्शंस आपके लिए डिस्ट्रैक्शंस तभी होती हैं जब आप उनसे डिस्ट्रैक्ट हो। अगर आप उनसे डिस्ट्रैक्ट ही नहीं होगे तो वो आपके लिए कोई नुकसान ही करेगी। बल्कि मेरे लिए तो ये चीज़ें फिर रिलैक्सेशन बनने लग गई कि जैसे अगर मैं पूरा हफ्ता बहुत अच्छे से पढ़ाई की, फिर एक दिन संडे को दो तीन घंटा कोई मैच देख लिया या कुछ भी कर लिया जो मेरे को पसंद है, क्रिकेट खेलने चला गया, तो ये सब चीज़ें बल्कि मेरे को बेटर करने लग गई इंस्टेड ऑफ मेरा टाइम वेस्ट करने के लिए।
इसके बाद मैंने सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की और प्रॉपर शेड्यूल सी करी, सब कुछ टाइम टू टाइम किया और मेरे को इसके रिजल्ट्स भी इमीडिएटली दिखने लग गए। जहां मैं कोचिंग में टॉप 150 रैंक भी नहीं लाया करता था, इसके बाद मैं इजीली टॉप 70 आने लग गया। मतलब नेक्स्ट टेस्ट एक महीने बाद था, उसी में मैं इतना अच्छा परफॉर्म कर गया। तो मुझे रिजल्ट्स देख के ही हो गया कि हाँ यार ये चीज़ वर्क तो कर रही है, जो मैंने चेंज लाया अपनी लाइफ में उसका इफेक्ट तो दिख रहा है मुझे। और तो पूरी 11th मेरी ऐसे ही बहुत अच्छे से गई। एक इंसिडेंट याद आता है मुझे 11th क्लास का। तो एक बार फिजिक्स की क्लास में रोटेशन चैप्टर चल रहा था, तो उन्होंने 4-5 क्वेश्चन दिए उस क्लास में और मैंने सबके आंसर सबसे पहले दिए और सारे गलत दिए। तो वो सर ने बोला कि Aryan तुम नालायक हो गए हो, तुमने पढ़ना छोड़ दिया है। और ये बात आप मान लो एक तरह से मेरी ईगो पे लग गई कि उन्होंने मुझे पूरी क्लास के सामने ये चीज़ बोल कैसे दी। तो वो सैटरडे का दिन था, मैं वापस आया, सैटरडे संडे 2 दिन मैंने सिर्फ और सिर्फ रोटेशन पढ़ा, बस इसी चक्कर में कि उन्होंने मुझे नालायक कैसे बोल दिया पूरी क्लास के सामने। और मंडे को वो ही चैप्टर चल रहा था, उन्होंने एक क्वेश्चन दिया और उसका आंसर मैंने सबसे पहले दिया और वो बिल्कुल सही था और वो मुश्किल क्वेश्चन था। तब उन्होंने बोला गुड। ये गुड सुन के जो मेरे को सेटिस्फेक्शन मिली ना, तब मुझे लगा कि हाँ यार जो अब मैं कर रहा हूँ इसमें मज़ा तो आ रहा है। और ऐसे ही पूरी 11th फिर मेरी अच्छी से हो गई और ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 2020 को 11th ख़त्म हो गई, मतलब सिलेबस ख़त्म हो गया 11th को। और फिर फरवरी मार्च में छुट्टियाँ थी। ज़्यादातर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में ऐसा ही होता है क्योंकि बच्चों के 11th के एग्ज़ाम होते हैं, फाइनल एग्ज़ाम फरवरी और मार्च में। तो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 2020 को मैं घर वापस आ गया और मेरा प्लान था कि एक हफ़्ता भी घर में रुकूंगा और फिर वापस हॉस्टल आकर 2 महीने पढ़ाई करूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं घर पे पढ़ाई नहीं कर पाऊंगा अच्छे से। तो ऐसा ही हुआ, मैं घर आ गया, एक हफ़्ता थोड़ा चिल वगैरह किया, इधर उधर थोड़ा बहुत घूमा भी, और पर उसके बाद मेरा मन नहीं हुआ वापस जाने का हॉस्टल, क्योंकि घर का वही कंफर्ट मिल गया था दोबारा से। और मैंने घर में ही पढ़ाई शुरू कर दी, दोबारा एक रूटीन बनाया, उसको फॉलो करने लग गया। और मेरा एक प्लान था कि मैं पूरे फरवरी में मार्च और फिजिक्स की रिवीजन करूंगा और मार्च के फर्स्ट 15 डेज में केमिस्ट्री रिवाइज करूंगा और लास्ट 15 डेज में थोड़ा मज़े करके वापस कोचिंग चला जाऊंगा। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ, फरवरी में मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी, मैथ्स फिजिक्स हो गई, केमिस्ट्री भी मेरे मार्च के फर्स्ट 15 डेज में हो गई। लेकिन फिर ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को लॉकडाउन अनाउंस हो गया और अब किसी को कुछ नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है। पर फिर भी जैसे सब लोग घर आ गए थे और कोई क्लासेस नहीं थी, कुछ पढ़ने को नहीं था, तो मज़ा आ रहा था मेरे को तो कि छुट्टियां चल रही हैं। और फिर सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल में हमें कोचिंग की तरफ से पता चलता है कि अब से ऑनलाइन क्लासेस होंगी। तो एकदम से पैनिक का माहौल क्रिएट हो गया हम सब दोस्तों वगैरह में भी, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस एक फिक्स्ड पोर्टल के लिए आया करती थी और वो चली जाती थी थोड़े टाइम के बाद, एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ टाइम के बाद। तो हम सब काफ़ी पैनिक हो गए थे कि हम इतने छोटे टाइम में इतनी सारी वीडियोस कैसे देखेंगे। लेकिन फिर वो धीरे धीरे उसकी भी आदत पड़ गई, स्क्रीन के सामने घंटों घंटों तक बैठने की आदत पड़ गई और मतलब हो गया, फिर पढ़ाई स्टार्ट हो गई अच्छे से नॉर्मल ऑनलाइन मोड में।
फिर मैंने पूरा लॉकडाउन सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करी और ऑनेस्टली मुझे अभी खुद नहीं विश्वास होता कि उस टाइम पे मैंने इतनी पढ़ाई कैसे कर ली, क्योंकि जहाँ बच्चे, जो बच्चे कोचिंग में मेरे से अच्छा हुआ करते थे उन्होंने घर जाके पढ़ना कम कर दिया, वहीं मेरा फोकस और कंसंट्रेशन और भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया घर में आके, जबकि घर में बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस थी, सब लोग घर में रहते थे और लॉकडाउन में जो भी चीज़ें हो रही थी तो बहुत आसान था कि सब कुछ छोड़कर बैठ जाओ घर में। लेकिन पता नहीं उसके उस टाइम पे मेरे अंदर कुछ था कि नहीं मुझे तो पढ़ना है। तो मैंने एक अपना स्टडी रूम बनाया हुआ था घर पे, तो सुबह से लेकर रात तक मैं सिर्फ वहीं रहता था और सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करता था। और ऐसा भी नहीं कि मेरे को मज़ा नहीं आ रहा था या मैं कुछ ज़बरदस्ती कर रहा था या मुझे था कि नहीं मुझे तो IIT जाना है या अच्छा रैंक लेना है, ऐसा कुछ पागलपन भी नहीं था मेरे अंदर। बस मुझे था कि अब मैं कर रहा हूँ तो मैं अच्छे से करूँगा। तो पूरा लॉकडाउन मैंने अच्छे से पढ़ाई करी और मेरी ट्वेल्थ बहुत अच्छी गई, मेरा कोचिंग में भी बहुत अच्छे मार्क्स आने लग गए और मैं काफ़ी कॉन्फिडेंट भी था। और फिर नवंबर एंड में ट्वेल्थ का सिलेबस ख़त्म हो जाता है और पूरा दिसंबर और जनवरी मॉक टेस्ट होते हैं कोचिंग में फुल सिलेबस के। तो ऐसा ही हुआ, पूरे दिसंबर जनवरी में मेरा सिलेबस अच्छे से रिवाइज हो गया और फिर फरवरी के फर्स्ट वीक में मैंने पढ़ाई बंद कर दी और सिर्फ jee mains के फुल सिलेबस मॉक टेस्ट दिए, क्योंकि जनवरी फरवरी के एंड में jee mains 1 था। तो मैंने बहुत सारे टेस्ट दिए, रोज़ एक टेस्ट देता था और फिर उसे एनालाइज करता था। इससे मेरा टेस्ट देने का डर बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। मतलब मुझे ऐसा लगने लग गया था कि jee mains भी मेरे लिए एक नॉर्मल मेरा मॉक टेस्ट ही है। और मेरे को पता था एक रात पहले मैं बिल्कुल डर ही नहीं रहा था पेपर से, क्योंकि मुझे पता था कि मेरा ये एग्ज़ाम भी वैसा ही जाएगा जैसे मेरे पिछले 15 टेस्ट गए हैं, क्योंकि उसमें मेरे ऑलमोस्ट सेम मार्क्स आ रहे थे। मुझे पता था कल भी ऐसा ही होगा। तो इस मेरे साथ एक बहुत अच्छी चीज़ हुई है कि कोई भी एग्ज़ाम देने से पहले मैं कभी भी नर्वस नहीं हुआ, तो इसके कारण मैंने प्रेशर में अंडर परफॉर्म कभी नहीं किया। और वैसा ही हुआ बिल्कुल, मेरा jee mains 1 बहुत अच्छा गया, जैसा सोचा था एग्जैक्टली वैसा ही गया और मेरी 99.89 परसेंटाइल आई उसमें। तो वो तब काफ़ी खुशी हुई थी, घर में सब लोग खुश थे, मम्मा पापा दीदी, तो वो काफ़ी अच्छा मोमेंट था। उसके बाद अगला jee mains 15 दिन बाद ही था, तो मैंने सोचा कि मेरी केमिस्ट्री थोड़ी वीक थी तो उस पर थोड़ा ध्यान देता हूँ, तो उस पर मैंने थोड़ा सा वर्क किया, पर वो शिफ्ट मेरी सेकंड शिफ्ट बहुत आसान आ गई, तो मेरी परसेंटाइल तो इंक्रीज़ नहीं हुई, मार्क्स इंक्रीज़ हुए थे, तो मेरी 99.77 परसेंटाइल आई सेकंड jee mains में। तो अब मुझे पता चल गया था कि मेरा jee mains में बेस्ट परसेंटाइल आ चुकी है और मेरा पूरा फोकस jee advanced पे था। तो अप्रैल एंड तक सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन फिर थर्ड jee mains पोस्टपोन हो जाता है क्योंकि कोविड की सेकंड वेव आ जाती है। अब कुछ नहीं पता था कि अब दोबारा कब एग्जाम्स होंगे, कब कुछ कैसा होगा। अब कोचिंग की सारी क्लासेस भी बंद हो गई थी, कोई टेस्ट नहीं हो रहा था, तो धीरे धीरे पढ़ने की मोटिवेशन बिल्कुल ही ख़त्म होती गई। और हमारे सीबीएसई बोर्ड एग्जाम्स भी कैंसिल हो गए ट्वेल्थ के, वो तो बाय द वे काफ़ी खुशी का मोमेंट था सब में।
पर मतलब ये सब चीज़ें होने के कारण पढ़ाई का, पढ़ाई से मन बिल्कुल ही हट गया। तो मई आते आते मैंने पढ़ाई बिल्कुल ही बंद कर दी, मतलब लिटरली ज़ीरो। मई जून मैंने कुछ पढ़ा ही नहीं, नोट्स को एक बार उठाया भी नहीं, जो मेरा स्टडी रूम था उसमें मैंने एंटर भी नहीं किया वो दो ढाई महीने। और मैं पूरा दिन बस यूट्यूब चलाता था क्योंकि मैं फ्रस्ट्रेट हो चुका था पढ़ाई से, क्योंकि पहले था कि नहीं अच्छा रैंक लाना है, फिर एक टाइम के बाद तो ऐसा हो गया था कि अब जैसा भी हो जाए बस ख़त्म हो एक बार में, क्योंकि इतना लंबा सब कुछ खिंच चुका था तो पढ़ पढ़ के बोर हो गए थे सेम ही चीज़ से। उसके बाद जुलाई स्टार्ट में अनाउंस हो जाता है कि थर्ड jee mains जुलाई में ही होगा, जुलाई मिड के बाद। और मैं एग्ज़ाम के चार महीने पहले लिटरली पहली बार अपने नोट्स उठाता हूँ और फिर भी मेरा jee mains ठीक ठाक जाता है, 99.3 परसेंटाइल आती है। उससे मेरे को ज़्यादा मतलब भी नहीं होता क्योंकि jee mains मेरा ऑलरेडी बेस्ट हो चुका होता है। और फिर भी मैं पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान नहीं देता क्योंकि मेरा मन ही नहीं कर रहा था दोबारा स्टार्ट करने का पढ़ाई। अगस्त वाला jee mains भी मेरा ठीक ठाक जाता है, 99.6 परसेंटाइल आती है, पर मैं उस टाइम तक कुछ नहीं पढ़ रहा था। फिर jee advanced की डेट अनाउंस हो जाती है third October 2021 and I was like मुझे नहीं देना ये। मैंने अपने मम्मी पापा को कन्विंस करने की बहुत कोशिश की कि मेरी jee mains में ऑलरेडी अच्छी परसेंटाइल है, मैं अच्छा कॉलेज ले लूँगा, एनआईटी ले लूँगा, पर मेरे को jee advanced नहीं देना। पर उन्होंने मुझे समझाया कि कुछ भी हो जाए तो एक बार एग्ज़ाम देने चले जा, चाहे ख़राब होगा पर एक बार देने तो चला जा, नुकसान क्या है उसमें। और मेरे मैथ्स वाले सर गिरीश चौधरी सर, उन्होंने भी मेरी बहुत हेल्प करी। अगर वो ना होते तो पूरे ढाई साल में मेरा कोई भी एग्ज़ाम कभी क्लियर ना होता। So a big thanks to Girish Chaudhary sir. तो ये सब चीज़ें हुई और उसके साथ साथ मेरा jee mains का रैंक भी आ गया, ऑल इंडिया रैंक 1362। तो ये सब चीज़ें काफ़ी मोटिवेशन बन गई मेरे लिए दोबारा पढ़ाई स्टार्ट करने के लिए और मैंने सितंबर में पढ़ना स्टार्ट कर दिया jee advanced के लिए। अब सबसे पहले मैंने अपने शॉर्ट नोट्स रिवाइज किए और फिर दोबारा फुल सिलेबस jee advanced के टेस्ट दिए पूरे सितंबर। मैं तीन दिन में एक jee advanced का टेस्ट देता था और उसे एनालाइज करता था। इससे मेरा पूरा सिलेबस अच्छे से रिवाइज हो गया और मैं एग्जाम आते आते पूरा कॉन्फिडेंट हो चुका था। मैंने जैसा कि बताया, यही मेरे साथ अच्छी चीज़ हुई है कि मैं कॉन्फिडेंट रहा हूँ एग्जाम से पहले, तो मेरे को डर ही नहीं लगा कभी और मैं कभी नर्वस ब्रेकडाउन हुआ ही नहीं मेरा कि एग्जाम में मैं एकदम से प्रेशर में पैनिक कर गया, ऐसा कुछ मेरे साथ कभी हुआ ही नहीं क्योंकि मैं बहुत ही रिलैक्स रहा हूँ एग्जाम में। और फिर आता है third October 2021 the exam day, और वो बहुत ही अच्छा जाता है मेरा दिन, सब कुछ एज प्लान जाता है मेरा, मैं बिल्कुल भी प्रेशर में अंडर परफॉर्म नहीं करता या कुछ भी दिक्कत नहीं आती और अच्छा एग्ज़ाम जाता है मेरा। और एग्ज़ाम के बाद एग्ज़ाम कैसा हुआ इससे ज़्यादा खुश मैं इस बात से था कि फाइनली इट्स ओवर. और फिर एकदम से मतलब वो फीलिंग मैं समझा ही नहीं सकता कि तब कैसा लग रहा था कि जो ढाई साल सब कुछ चल रहा था वो फाइनली ख़त्म हो गया। फिर फिफ्टींथ अक्टूबर 2021 को रिजल्ट आता है। मैं सुबह ब्रेकफास्ट कर रहा था, मेरे दोस्त का मुझे कॉल आता है कि रिजल्ट देखा क्या, मैं तभी आईडी पासवर्ड डालता हूँ और ऑल इंडिया रैंक 1823।
और उस टाइम पे जो भी पिछले ढाई साल में अप्स एंड डाउन्स थे, जितनी बार भी था कि नहीं छोड़ देता हूँ मैं, नहीं हो रहा मुझसे, पर फिर भी मैं करता रहा पढ़ाई, ये सब कुछ उस टाइम पे फील हुआ कि हाँ वर्थ इट था। और यार मुझे यही लगता है, मैं आप लोगों को भी यही कहूँगा कि अगर आप अभी तैयारी कर रहे हो तो अपना बेस्ट दो। हो सकता है कि तुम्हें तुम्हें आगे चलकर ये ना हो क्लियर या ना हो, पर कोई बात नहीं, अगर तुमने बेस्ट किया होगा ना अपना तो तुम्हें कभी भी रिग्रेट नहीं होगा। अगर तुम थोड़ी थोड़ी मेहनत ही करोगे, अपना बेस्ट नहीं दोगे, तो बाद में अगर नहीं होगा तो तुम्हारे मन में हमेशा रह जाएगा कि अगर मैं अपना हंड्रेड परसेंट देता तो शायद मुझे ये मिल जाता। और ये चीज़ बहुत ख़राब है, आपको बहुत परेशान करेगी। तो अगर कर रहे हो तो अच्छे से करो, वरना मत ही करो इससे अच्छा तो। और इसके साथ साथ यार अपने पेरेंट्स से बात करते रहो, उनसे दोस्ती रखो, क्योंकि जैसे मेरे केस में मैं बहुत लकी हूँ कि मेरे पेरेंट्स ने मेरे ऊपर कभी प्रेशर डाला ही नहीं और मुझे हमेशा उन उनकी तरफ से सपोर्ट ही महसूस हुआ। वो मुझे यही बोलते थे कि तू अपना अपनी मेहनत कर, अगर हो जाएगा तो ठीक है, वरना कुछ और भी हो ही जाएगा कुछ ना कुछ। तो इतना कभी प्रेशर मुझे फील ही नहीं हुआ। और टीचर्स से भी बहुत हेल्प मिलती है, अपने टीचर्स पे कभी भी डाउट मत करो, उन पे उन पे शक मत करो कि इनको आता है या नहीं आता। वो इस इंडस्ट्री में बहुत साल से है, उनको अच्छे से पता है क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है क्या चीज़ नहीं है। तो जो वो बोलते हैं उस पर अंधा विश्वास करो। और यार थोड़ा चिल करके पढ़ाई करो, ज़्यादा टेंशन मत लो कि आपका दोस्त आपसे आगे निकल रहा है, अगर मैं उसको ये बता दूंगा तो उसके ज़्यादा अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। दस लाख लोग पेपर देते हैं, तो ओवरऑल कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता कि एक दो बंदे आपसे आगे पीछे हो रहे हैं। सबकी मदद कर दो, किसी को पढ़ा के किसी का भला हो रहा है तो उसे पढ़ा भी दो। और ऐसे मज़े में पढ़ो, ज़्यादा स्ट्रेस लेके मत पढ़ो, मार्क्स के पीछे मत पढ़ो, बस जो आपको कहा जाता है पढ़ने को वो अच्छे से पढ़ लो बस। Thank you.